एनर्जी ऐसा प्रोडुक्ट है जिसकी डिमांड हमेशा रहने वाली है आगे आने वाले समय के अंदर जैसे जैसे इंडिया की आबादी बढ़ती रहेगी उसी तरीके से एनर्जी का जो डिमांड है वो भी बढ़ता रहेगा energy का जो production है उसमें हमें एक बहुत ही बड़ा shift देखने को मिल रहा है अभी के समय में हम देख रहे हैं कि जो energy का production हो रहा है वो coal और इस type के जो अलग-अलग type के natural resources है उसके द्वारा होता है लेकिन अभी के समय में जो shift हो रहा है वो हम visually देख सकते हैं लोगों के घर के ऊपर solar plates हमें लगे हुए देखने को मिले साथ में wind energy जो है वो भी अभी दिमें दिमें इंट्रोड्यूस होना शुरू हो रहा है और साथ में आगे आने वाले समय के अंदर हम यह भी देख माएंगे कि hydrogen के द्वारा हमें fuel के द्वारा यहाँ पर energy generation का हमें काम देखने को मिलेगा अब ऐसी जो companies है जो अभी के समय में जो solar plates हो गया या फिर wind energy है या फिर hydrogen के उपर काम करेगी उसको वहाँ पर बहुत ज़्यादा फाइदा होगा अभी इसी type का एक fund है जो DSP mutual fund का है उसके बारे में हम पूरी तरीके से बात करेंगे minute से minute detail लेने की हम कोशिश करेंगे अगर आपको भी इस fund के अंदर investment करना start करना है तो description में मैंने एक link दिया हुआ है वहाँ से अपना investment करना start कर सकते हैं investment करना इस link के द्वारा बहुत ज़्यादा simple और easy रहने वाला है साथ में एक और बात में आपको यह भी बतायता हूँ क्योंकि यह एक sectoral category का fund है तो आपको investment से पहले अपने advisor से ज़रूर बात करने चाहिए क्योंकि sectoral category के funds के अंदर हमें wallet rate बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है और साथ में sectoral category के funds के अंदर हमें risk भी ज़्यादा देखने को मिलता है तो आईए हम start करते हैं DSP mutual fund का जो fund है उसका review आप यहाँ पर screen के अंदर देख सकते हैं यह है DSP mutual fund की खुद की website इसके अंदर यह जो fund है यह है DSP natural resources and new energy fund यहाँ पर दो type के themes को यहाँ पर use करने वाले पहला यहाँ पर natural resources और साथ में यहाँ पर new energy new energy के बारे में हम अभी आपको बताया अब यहाँ पर क्या है कि इसके अंदर अभी तक कितने लोगों ने investment किया हुआ है तो अभी के समय में 1.5 lakh लोगों ने यहाँ पर investment किया हुआ है अच्छी तरीके से फायदा भी उठा रहे है वो कैसे वो भी मैं आपको आगे को अगर हम देखे तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जिस टैप का फंड है इसका जो नेचर है उसके बारे में यहाँ पर दिया गया है वो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं अपने वीडियो को पॉस्ट करके तो यहाँ पर हम 990 क्रोड का AU हमें देखने को मिल रहा है और जो है 11 years and 3 months पूराना फंड है मतलब ज्यादा पूराना भी नहीं कर सकते हैं और ज्यादा नया भी नहीं कर सकते हैं एक्सपेंस रेशियो की अगर हम बात करें डायरेक्ट मोड के अंदर यहाँ पर है 1.06% का और यहाँ पर exit लोड निल है यह अच्छा है एक इनिशेटिव कि यहाँ पर exit लोड भी निल दिया गया है और साथ में अगर आपको investment करना है तो कितना time period आपको लेकर चलना पड़ेगा तो यहाँ पर 10 साल से ज़्यादा का time period आपको लेकर चलना पड़ेगा ताथ में अगर हम यहाँ पर holding की बात करते हैं तो company ने यहाँ पर कौन से कौन स्टॉक्स के अंदर investment के हुआ है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर Tata Steel है कोल इंडिया है यहाँ पर हिंदाल को Industries Limited है Blackrock Global Funds है और साथ में जिंदल Steel Blackrock Global Funds और Reliance Industries यहाँ पर हर एक कंपनी का holding कितना लिया हुआ इस फंड के अंदर वो भी आप यहाँ पर अपने स्क्रीन के अंदर देख सकते हैं साथ में अगर हम नीचे जाते हैं और भी तो यहाँ पर और भी facts हमें देखने को मिल रहे हैं उस facts के पहले मैं यहाँ पर बता का experience है यह दोनों जो fund में जास है इस fund को बहुती शांदार तरीके से manage कर रहे हैं अब यहाँ पर जो facts दिये हुए उसमें एक और point बहुती note करने जैसा है कि think before you invest मतलब आपको investment से पहले यह सोचना चाहिए क्या सोचना चाहिए वो भी मैं आपको बताता हूं This is a sectoral thematic fund therefore its NAV is likely to fluctuate a lot more than diversified equity fund अब यहाँ पर एक देखने जैसे बात है क्योंकि एक thematic category का fund है जो मैंने आपको आगे भी बताया था यहाँ पर volatility हमें बहुत ही ज्यादा देखने को मिलेगी साथ में यह भी लिखा है कि please do not use recent or past returns as the only criteria to evaluate this fund यहाँ पर past return को देखकर आपको investment नहीं करना चाहिए Natural Resources and New Energy Fund carries very high risk यह जो theme है इसके अंदर बहुत ही ज्यादा risk हमें देखने को मिलता है और वो क्यों यहाँ पर exact figures के साथ में यहाँ पर बता है In the past there has been an occasion where these funds NIV fell by 40% in a year एक साल ऐसा आया था जहाँ पर इस fund की NIV 40% जितना गिर चुकी थी तो आपको यह सब चीजे सोचने चाहिए investment से पहले Over any three rolling year time period this fund gave negative returns 20% of the times मतब तीन साल के अगर rolling returns को देखते हैं तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो यहाँ पर 20% का negative return हमें देखने को मिला था Rolling return के मामले में पूटफोलियो के बारे में देखने से पहले अगर आप इस चनल पर नए हो तो subscribe कर लिजेगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो like कर दीजेगा तो अभी यहाँ पर और नीचे आते हैं उनका वेटेज कितना है वह भी आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे की टाटा स्टील हो गया जिसका वेटेज अरा इन पॉइंट सिक्स वन कोल इंडिया 9.15 हिंदाल को इंडस्ट्री इस लिमिटेड 8.68 ब्लैक रोक यहाँ पर 8.50 यह एक फंड है जो कि इंडिया के अंदर रही हैं इंडिया के बाहर यहाँ पर इंवेस्मेंट हो रहा है इसके बाद यहाँ पर जो स्टॉक है वो है जिंदल स्टील और पावर लिमिटेड 7.04 परसेंट अभी यहाँ पर मार्केट में लार्च केप मेडिके और स्मॉल केप के अंदर कितना अलेटमेंट है वो भी आ यहां पर देख सकते हैं, large cap के अंदर 57.90, global funds के अंदर जो मैंने यहां पर बताया था, black rock, यह global funds के अंदर आता है, इसके अंदर यहां पर 16.50, mid cap के अंदर 14.70, और small cap के अंदर 11.0, और यहां पर कौन से कौन से sectors में से investment है, तो वो भी आप यहां पर देख सकते हैं, ferrous metals के अं 13.73, mutual funds, जो कि यह global funds है, black rock का उसके अंदर 15.18, non-ferrous metals 13.92, petroleum products 11.47, और gas के अंदर 10.39, तो आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर stocks कौन से हैं, फिर साथ में यहां पर large cap, mid cap, small cap में से कितना investment है, और यहां पर sectors कौन से, वो सब यहां पर details एकदम completely बहुत अच्छी तरीके से दिया हुआ है, इसके बाद debt folio यहां पर देखते हैं, तो यहां पर हम देख सकते हैं, कि reverse report rate investment के अंदर यहां पर 8.23, cash and cash equivalent में यहां पर कोई भी investment नहीं है, और यहां पर TREPS के अंदर 100% जितना allocation है, तो यह भी break up के बाद 100% जितना होता है, इसके बाद अगर हम देखें, यहां पर indicators, indicators के अंदर यहां पर सबसे पहला है, portfolio turnover ratio, तो यहां पर portfolio turnover का मतलब ही होता है, कि fund managers कितनी बार अपने stocks को बेचते हैं, फिर खरीतते हैं, अलग-अलग stock को फिर बेचते हैं, फिर खरीतते हैं, तो यह जो बार-बार करने की प्रक्रिया है, उसको कितनी बार करते ह तो यहां पर निकल कर आ रहा है 0.27% जो की बहुत ही कम है मैं बहुत सारे funds के रिव्यू करता हूं बहुत सारे funds के अंदर research करता हूं तब मुझे यह देखने को मिलता है कि बहुत सारे funds के अंदर 80% जितना turnover ratio होता है turnover ratio यहां पर profitability के लिए तो सही है लेकिन जितना ज्यादा turnover ratio रहेगा उतना ज्यादा fund का यहां पर expense ratio बढ़ता रहेगा तो यहां पर आप देख सकते है जो यहांपर exit load zero दिया गया है तो वह यहांपर ये fund volunteers जो है उनके करण है कि यहांपर turnover नहीं कर रहे है अगर यहाँपर turnover जादा नहीं हो रहा है उसका मतलब यह होता है कि fund managers ने जो stocks लिए हैं उनके उपर उनका conviction बहुत ही अच्छे तरीके से और साथ में performance भी बताता है कि किस तरीके से stocks के साथ conviction भी है और साथ में performance भी deliver हो रहा है तो यहाँ पर standard deviation अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर 18.07% का है standard deviation यहाँ पर 20 के आसपास होना चाहिए तो यहाँ पर sharpie ratio है 0.96 यह भी 1 के आसपास होना चाहिए यह भी 0.96 है यह भी अच्छा है बीटा को अगर हम चेक करते हैं तो peer-to-peer comparison करके चेक करना पड़ता है तो यहाँ पर 0.88% का है वो भी ठीकी है R² 77.72 यह भी अच्छा है इसके बाद अगर हम returns को देखते हैं तो नीचे थोड़ा आते हैं returns के मामले में अगर हम देखे तो बहुत ही शानदा returns हमें देखने को मिले यहाँ पर हमें इसी section को देखना है मत यह जो दिस फंड वाला जो section है उसको ही अपने को देखना है तो इस फंड ने यहाँ पर एक साल के अंदर 46.29% का return दिया है और इसको अगर हम और भी जो से की इसको benchmark तो 45.54% का return है अगर हम यहाँ पर 3 साल का return देखते हैं इस fund का तो 25.87% मतलब 3 साल से 25.87% का return दे रहा है last 5 साल से 21.07% का return दे रहा है और यह fund जब से launch हुआ है तब से 18.34% का return दे रहा है मतलब जब से यह fund launch हो रहा है 11 साल से यह fund 18.34% का return दे रहा है जो कि बहुत ही शांदर है जैसे कि मैंने वीडियो के starting में आपको बताया था कि energy की जो demand है वो हमेशा बने रहने वाली है तो आप यहाँ पर देख सकता है कि उसी के फल स्वरूप यहाँ पर हमें तो इन्सेप् पर clearly देख सकते हैं और आप mention भी कर सकते हैं यहाँ पर note down भी कर सकते हैं यहाँ पर riskometer कितना बता रहा है तो very high बता रहा है और साथ में अगर आपको investment करना है तो यहाँ पर 100 rupees से मात्र token amount 100 rupees से आप अपना investment start कर सकते हैं लंसम के दौर पर अगर आपको अपनी SIP start करनी है तो म 100 rupees per month से आप अपने SIP start कर सकते हैं amount बहुत छोटा है अगर आपको investment start करना है तब छोटे से amount से भी अपना investment start कर सकते हो Link मैंने description में दे दिया है वहाँ से आप अपना investment भी start कर सकते हो जो कि बहुत easy और simple steps के अंदर आप एकदम आसानी से investment कर सकते हो तो यह था हमारा आज का review हमारे DSP mutual fund का और अगर आपको यह video पसंद आया तो like कर दिजेगा अगर आप इस channel पर नए हो तो subscribe कर लेजेगा Thanks for watching